मैं आज बात करूंगा otrivin nasal drop के बारे में। नेजल ड्रॉप otrivin जो है वो ग्लास्को कंपनी की आती है, बिल्कुल ओरिजिनल प्रोडक्ट है। इसका प्राइस की बात करें तो पचास रुपया में आपको आसानी से मिल जाता है। किसी भी मेडिकल स्टोर में आप जाएंगे तो मिल जाएगा। खास करके ठंडों के मौसम के लिए बहुत ही लाभदायक चीज़ है। जैसे बच्चों के लिए अलग से आता है और बड़ों के लिए अलग से आता है। तो बच्चा में लिखा हुआ रहेगा nasal otrivin nasal drop paediatric और बड़ों में लिखा रहेगा otrivin एडल्ट। तो एडल्ट मतलब होता है बड़ा और पेडियाट्रिक मतलब होता है छोटा। तो चलिए अब जानते हैं इसके काम के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, कभी आपने देखा होगा बच्चों में जब सर्दी होती है और सर्दी होने के बाद कभी आपने देखा होगा कि सर्दी जब पतला होता है तो बाहर निकलते रहता है, लेकिन वो जब गाढ़ा हो जाता है तो जम जाता है और नाक जाम हो जाता है। इतना जाम हो जाता है कि बच्चों लोग को या बड़े लोग को सांस लेने में परेशानी होने लगती है। सांस आप लीजिएगा तो सांस प्रॉपर नहीं जा पाएगा, मतलब कि बहुत प्रॉब्लम होता है। तो सांस लेने में जब प्रॉब्लम होगा तो काफ़ी परेशानी आ सकती है। तो उसके लिए आता है एक नेजल ड्रॉप जिसका नाम है otrivin. ऐसे बहुत सारे ब्रांड है, लेकिन otrivin जो है ग्लास्को कंपनी की, ये बहुत ही ओरिजिनल ड्रॉप है, इसका नाम है otrivin. ऐसे बहुत सारा जेनरिक मेडिसिन भी है। आपको जब ओरिजिनल पचास रुपया मिलता है तो जेनरिक लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। बहुत जगह आप जाएंगे खुद से लेंगे तो जेनरिक ही मिलेगा, लेकिन जेनरिक भी काम करता है, नहीं करता है सो बात नहीं है, लेकिन आपको डिस्काउंट नहीं मिल पाता है तो क्यों ना हम ओरिजिनल ही खरीदें। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो किसी भी बच्चों को यदि नाक जाम हो जाता है तो उसमें एक दो बूंद नाक में ड्रॉपर से के मदद से, ये जो स्क्रीन में मैं दिखा रहा हूँ ये जेनरिक है, ये जेनरिक है, otrivin ही है, लेकिन ये जेनरिक है, दूसरे नाम से आ रहा है। इसका नाम है डोलो कोल्ड जूनियर। जूनियर में इसमें होता है बच्चा। चलिए जानते हैं। तो जैसे ही नाक में आप डालते हैं एक दो बूंद तो उसका नाक खुल जाता है, प्रॉपर सांस लेने की समस्या जो परेशानी आ रही थी वो खुल जाता है और अच्छा से सांस ले पाता है बच्चा लोग। बड़ों लोग में भी आप देखे होंगे कभी ऐसा ही होता है। तो बड़ों लोग के लिए बहुत सारा ऑप्शन है, वो दवा भी खा सकता है, otrivin भी डाल सकता है। यदि दवा खाना है, otrivin नहीं डालना है तो उनके लिए भी सॉल्यूशन है जो मैं अगला वीडियो में बताऊंगा। और यदि आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो otrivin बहुत ही अच्छा चीज़ है। ठंडी के मौसम में खास करके हर व्यक्ति को चाहिए कि एक otrivin, जिसके घर में बहुत सारे बच्चे हैं तो एक otrivin खरीद करके घर में रख सकता है जो यूज हो सकता है। है तो पेडियाट्रिक, लेकिन बड़ों में भी समस्या आ जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, डाल सकते हैं, उसे भी आराम पहुंचेगा। और बड़े लोग का जो otrivin आता है वो बच्चों में ना डालें, इस बात को ध्यान रखेंगे। और हो सके बच्चों को डालना भी हो आपको तो डॉक्टर के सलाह लेकर के डालें, बिना डॉक्टर के सलाह के ना डालें। जब बच्चा के अलग से आता है तो बड़ों लोग का जो भी मेडिसिन होता है वो बच्चों में यूज नहीं करना चाहिए, इस बात को ध्यान रखेंगे।
नाक बंद होने की समस्या काफ़ी होती है और इसका सॉल्यूशन मैं बता चुका हूँ। यदि आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करें और मुझे इजाज़त।